बिटना रोड पिंजौर में पहुँची भाजपा प्रत्याशी शक्ति रानी शर्मा, लोगों ने किया भव्य स्वागत, सैकड़ों लोग भाजपा में हुए शामिल। रविवार की रात को बिटना रोड पिंजौर में पहुँची भाजपा प्रत्याशी शक्ति रानी शर्मा। यहां पहुँचने पर भारी संख्या में भाजपा महिला शक्ति, भाजपा पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं सहित पिंजौर, सैनी मोहल्ला, चौड़ा चौक, कबीरपंथी मोहल्ला, विश्वकर्मा कॉलोनी, बिटना कॉलोनी के भारी संख्या में हजारों लोगों ने मीटिंग में बढ़ चढ़कर भाग लिया और भाजपा प्रत्याशी शक्ति रानी शर्मा का तालियों की गड़गड़ाहट से स्वागत किया। इस मौके पर यहां सैकड़ों लोग भाजपा पार्टी में शामिल भी हुए। उन्हें पार्टी का पटका पहनाकर उनका सम्मान बढ़ाया। यहां पर पंजाबी सभा अरोड़ा खत्री के पदाधिकारीगण भी मौजूद रहे, जिन्होंने भाजपा प्रत्याशी का स्वागत किया। इस दौरान भाजपा प्रत्याशी शक्ति रानी शर्मा ने पंजाबी सभा अरोड़ा खत्री के पदाधिकारियों से मुलाकात की और उनका हाल जाना। बिटना रोड में हॉल भाजपा प्रत्याशी के पहुँचने पर तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा था। इस मौके पर पूर्व केंद्रीय मंत्री पंडित विनोद शर्मा एवं राज्यसभा सांसद कार्तिकेय शर्मा की धर्मपत्नी विधानसभा कालका से भाजपा प्रत्याशी शक्तिरानी शर्मा ने हजारों लोगों की मौजूदगी में आयोजित जनसभा में कहा कि कालका हलके से अब तक हजारों लोग भाजपा पार्टी में शामिल हो चुके हैं और हरियाणा में तीसरी बार भाजपा की सरकार बनने जा रही है। उन्होंने मौजूदा विधायक पर आरोप लगाया कि कालका विधायक कालका हलके में पिछले पाँच सालों से विकास कार्य नहीं करवा पाए और कहते हैं कि मेरी चलती नहीं। उन्होंने कहा कि इससे कमज़ोर एमएलए मैंने कभी नहीं देखा। उन्होंने ये भी कहा कि इलाके में बेरोजगार युवाओं के लिए कुछ नहीं किया, ना सरकार के समक्ष कोई मुद्दा उठाया। पहाड़ी इलाका होने के कारण युवाओं को नौकरियों में एक स्पेशल पैकेज मिलना चाहिए था, वो भी नहीं मिला। यहाँ पर भारी संख्या में भाजपा नेतागण और स्थानीय पिंजौर शहर की कई संस्थाओं ने बढ़ चढ़कर भाग लिया था।
भारत माता की पूरे जोश से एक बार अभिवादन करेंगे हम हमारी प्रत्याशी नरेंद्र काकू गुरमुख दमदमा जी, सुनील कुमार जी, फतेह जी, मंडल में उपाध्यक्ष पम्मी कोहली जी, यहाँ पर आए हुए।